नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना टेलिवीज टीवी चैनल जहाँ पर मैं प्रिया बांडे आप सबने का एक बार फिर से स्वागर करती हूँ चलिए बात कर दीजाए करस टीवी के दी मोस्ट पॉपलर शो मिश्री की दोस्तों सीरिल मिश्री के आखे आने वाले चाक पी आप सभी को देखने को मिलने वाला है कि किस तरह से अब हमारी मिश्री का गुस्सा सात्वे अस्मान पर चड़ने वाला है क्योंकि मिश्री के पती राघव की जंदगी का सवाल है अब देखे जैसे जैसे मिश्री और राघव अपनी नए संसार को बसा रही है वैसे वैसे वानने इनके नए संसार को जाने की पूर कोशिश कर रही है मगर इसी बीच वानने के कुछ ऐसे इरादे हैं जिनने जानने के बाद मिश्री खुद पर काबू नहीं करपाती है और पहुंच जाती है मानी के पास और जाने के बाद वो मानी से बात करती है उसे समझाने की कोशिश करती है मगर मानी तो मानी है वो अपने मन की ही करेगी क्योंकि उसका तो कोई अधूरा बदला है जिसे उसे पूरा करना है ऐसे में मिश्री जब उसे समझा कर हार कर ठक जाती है और जब वो उसके राघव को जान से मारने के बाद करती है तो मिश्री से सब कुछ सुनाने जाता और गुस्से में मिश्री रानी पहली बार अपनी वानी दीदी के गालों पर जोरदार तमाश आजर देती है अब इस थपड़ को खाने के बाद वानी और भी जादा एक्रेसिव हो जाती है और अब सिर्फ वो राधा को ही नहीं बलकि मिश्री को भी जान से बार देना चाती है ताकि वो इन दोनों से अपना हिसाब पराबर कर सके फिलहाल ये थपड़ वाला सीन देखकर आप दर्शक काफे खुश होने वाले है क्योंकि अब तक हमने देखा है कि वानी ने मिश्री को कई सारे थपड़ मारे मगर पहली बार मिश्री नहीं जब वानी को थपड़ मारा है तो बड़ा मसा आया है अब कहानी में हम ये भी देखेंगे कि मिश्री वानी के अगले वार से राघव की जिन्दगी को कैसे बचाएगी क्योंकि कहीं न कहीं वानी अब बहुत ही खतरनाग प्लाइन कर रही है राघव और मिश्री के खिलाफ इस planning plotting से कैसे बच पाएंगे मिश्री और आघव देखेंगे आगे आने वाली ट्रैक में